Mr. Abhishek Mitra, CEO and founder of the Indian Cyber Security Solutions has been featured in ABP News Hindi. He explains on what Pegasus is as well as how it can tap a person's device, causing data breach in it. गैजजट के जरिए, एक Pegasus के जरिए, किसी का भी फोन और उसमें सब चीज़ें हासिल कर जा सकती हैं, उसकी बारे में जानकारी तस्तील से बसाइब. देखे, Pegasus is a weaponized software or an application जिसको हम लोग टेकनिकल टर्म में RAT बोलते हैं, Remote Access Stoaching. यह किसी mobile में अगर आप infect करना चाहते हैं, तो वो किसी का महताज नहीं है कि कोई जाके उसको click करें तभी वो install हो, इसका range 80 to 20 km के अंदर में अगर उसका mobile number करता है और वो internet से connected है, वो number है, जो handset है, वो internet से connected है, तो वो surveillance कर सकते है, वो surveillance कर सकते है, वहाँ पे किलका call log क्या है SMS क्या है, camera tap करना, front camera, back camera access लेना, सब कोच, even you can delete, आप delete कर सकते SMS को, आप receive भी कर सकते है, send भी कर सकते है, पुरा remotely आपका पुरा जो device है, जो आपका mobile है, वो remotely access हो जाएगा, जो आपको surveillance कर रहा है, अगर यह सोचिए अगर individual अगर हम लोग सोचते हैं, कि हम लोग कैसे ही इसक surveillance के अंदर आगे, आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप प्रेगासस के surveillance के अंदर है या नहीं है, तो अगर आप एक नॉर्मल ट्रैक्टिस यह है, कि हम लोग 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 सुने है, अभी तक हम लोग को सब को पता चल गया कि हम लोग नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर प्रेग surveillance करना, huge, huge cost, जैसे कि 3.8 billion euros का spending होता है, जो ये एक common person या एक single company का investment नहीं हो सकता है, तो ये government obviously अपना infrastructure को secure करने के लिए ये use करते हैं, इसमें आत्में कितनी सचाहिए, कैसे पता लग सकता है कि Pegasus ने ये किया है, सरकार ने करवाया है, इसकी जानकारी कैसे, इसको किस तरह करने से तथियों के आधार पर साबित किया जा सकता है, कि उन्होंने किया है कि नहीं? अगर हम लोग ये Pegasus को as a weapon मानते हैं, या weapon है ही है, तो ये weapon NSO ने deploy किया है, NSO ने इसको like sell किया है to the government, जब ही कोई NSO किसी के साथ sell करता है, they sign an NDA, non-disclosure agreement, जिसमें ये लिखा हुआ र अगर NSO के अंदर कोई insider है, जो बाहर में ये data leak करे और ये तथिय दे कि यहाँ पर जाके इन ये governments ने खरीदा है, तभी आपको पता चलेगा, अभी आप यहाँ पर बैठ के, कोई अगर individual, अगर मैं बोलो या आप बोले कि मैं प्रेगरस के जारा monitor किया हूँ, या आप बोल ये कि कैसे हो सकता है और एक चीज़ समझना चाहेंगे आम आदमी के लिए खास तोर से कि क्या मेरे फोन से मेरे बैंक की सारी डीटेल्स और मेरे पैसे निकाले जा सकते हैं, देगे आपके फोन से आपके बैंक के डीटेल्स के लिए आपके आपके authentication के लिए एक OTP रहता है, तो समझ देजिए आप OTP जो आपको पास receive होता है आपके पास तो वो आपके mobile में receive होता है, अगर pregasus हो गया या कोई भी software, पहले जो था 2016 के समय बहुत सारे software थे जो hackers like ethical hackers like we are, हम लोग के जैसे या black hat hackers, market में खरीद सकते थे, जैसे डार्क वेब में खरीदा जा सकता है, या आप download करके आप infect कर सकते हैं, लेकिन अभी जो Android का नया version है या iOS का नया version है उसमें ये open softwares थे वो अभी काम नहीं कर रहे है, अभी pregasus के अगर उपर में जाए, तो pregasus obviously इसे weaponized system में आप ये बात करें, तो weapon के through से ये obviously आपको पता चलेगा नहीं कि आपको क्या-क्या monitor हो र तो आपको अगर आपका bank account details किसी के पास पता है and he can do a number of transactions by looking into that SMS, तो अगर सोच लीजे आप like social engineering इसको बोलते हैं, मैं आपके साथ जान पैचान है, I know that you go to sleep at, समझ लीजे साड़े 11 बजे, तो साड़े 11 बजे के बाद अगर आपका mobile phone on रहता है क्योंकि आप journalist है, कभी भी आ आपका first phone आ सकता है, तभी हम साड़े 11 बजे से आपका transaction सुरू करेंगे on a bulk of 10,000-15,000 करके और आपका transaction करके आपके SMS भी हम delete कर देंगे, क्योंकि उसके बाद वाले दिन जब आपके पास SMS नहीं लेगा जो आपको alarm भी raise करे, next day आप जब बैंग में चेक करेंगे तब आपका already transactions हो चुका है, इसमें आम आदमी को समझाने के लिए बताइए कि वो क्या कर सकता है कि कम से कम अपने पैसे सुरक्षित रखें, देखिए आम आदमी के लिए एक best उपाय है, देखिए, हैकिंग तभी हो सकता है, जब आपका phone आपको internet के साब connected है, OTP के लिए आपको internet का जर आते हैं for banking transactions, वो अगर वहां पे रखते हैं, तो यह आप 80-90% you are safe, provided that आप अगर कहां पे mobile में क्या बात करें, क्या है, यह प्रेगर से आपको सुन रहा है कि नहीं हो रहा है, यह normally आप इसको control नहीं कर पाएं, क्योंकि यह surveillance के थूद से होता है, internet connection आपके phone में रहेगा, best practices आप इसको बात कर रहे हैं, जब आप बात कर रहे हैं, तो उसमें क्या क्या डीटेल्स हैं, वो बताइए उसकी सुरक्षा के लिए, प्रेगसर्स जो है, प्रेगसर्स मेंली जो इतना खतरनाक या इतना well-planned weaponized system क्यों है, क्योंकि यह देखिए यहां पर आपकर screen में focus कीजेगा, तो देखिए WhatsApp, WhatsApp क्या जान रहे हैं, कि end-to-end encryption रहता है, लेकिन अगर प्रेगसर्स आपके mobile में surveillance कर रहा है, तो आपका kernel में जा सब कुछ वो देख पाएगा, यूज कर पाएगा, इवन आप यह point जो है, कि लोगा, that is very much important, आप क्या-क्या type कर रहे हैं अपने mobile में, यह पूरा details वहां पे जा रहा है, और यह जो प्रेगसर्स है, यह आपको, यह setup करने में, there is infrastructure that is required, यह आप मैं common person है, यह basic ethical hacker, यह जिसके पूरा load होता है, यह real time में, समझ लिए 10 आदमी को, यह 10 mobile को आप track कर रहे है, तो उसका पूरा real time में data जा रहा है, वहाँ पे, there are screen shots which are captured on your mobile, आपका mobile का front screen है, जहाँ पे आप swap कर रहे है, उसका हर आधा seconds में screenshot जा रहा है, वहाँ पे directly, तो यह पूरा इतना खतरनाक तरीके से monitor होता है, जो आपका पूरा movement track करता है, यह GPS location आप क्या देख रहे है, उसका मतलब क्या है, आप क्या सोच रहे है, आप क्या करने वाले है, यह पूरा चीज जो आपको surveillance कर रहे है, उनको पता चाले है, सरकार के कौन कौन से department, या फिर कौन कौन सी शाखाई यह कर सकती है, कि इनको अधिकार है, साइबर लो के तहट यह कितना लीगल है और कैसे इसको देखते हैं, देखिए, law prospect में lawful interception is a term, lawful interception, lawful interception का मतलब मैं आगर आपको संधर कर रहा हूं कि you can be a terrorist, आप terrorist हो सकते हैं, इसके चलते मुझे कोर्ट में जाके permission लेना पड़ेगा कि मैं इनको यह यह आधार से, like I am doubting her and that's why यह आप terrorist हो सकते हैं, इसके लिए मैं यह तूल आपके ऊपर यूज करूंगा, यह नॉर्मन प्रोसीडियर में होता है, कौन-कौन से साखा है, in the sense DRDO, security agencies like CIDs and बगेरा, सबको यह यह यूज कर सकते हैं, लेकिन यह यूज करना, as I am telling you, यह बहु यह यूज करने में या पूरा mobile को surveillance करने में इतना amount spend हो रहा है, इतना infrastructure requirement हो रहा है, यह कोई एक state का या एक security force के ऊपर investment के लिए, like limited नहीं हो सकता है, यह governments ही खरीते हैं, like in France हम लोगोंने, like we are India, purchased three, four aircraft fighter jets, right, तो यह ऐसे weaponized systems, different different governments खरीते हैं, जब NSO की बात कर रहे हैं, technology की बात कर रहे हैं, कैसे यह technology समय से आगे है, और किस तरह से इसका इस्तमाल सरकार अपने फाइदे के लिए कर सकती है, देखे, यह depends, technology समय से आगे यह नहीं है, क्योंकि अगर सोचिए, हम और आप के पास अगर यह investment इतना रहता है, we can see that Israel is far, far ahead in the technological ground, why? Because they are getting investment, यह investment उनको मिल रहा है, अगर Indian government, इंडियन जो companies है, उनमें IT infrastructure build-up के लिए, या weaponized system build-up करने के लिए, on cyber warfare, अगर करते हैं, तो हम लोग भी कर सकते हैं, it's not about going ahead of time, obviously it is in time, but the point is, यहाँ पे देखे हैं, हम लोग के पास क्या-क्या जानकारी है on the common ground, और उनके प development बहुत जादा strong है, उन लोग उसमें time spent कर है, हम लोग यह नहीं कर पाने, अगर हम लोग यह करते हैं, तो अपना भी prevention होगा, अपने आप, हम लोग के यहाँ पे भी, we can develop many tools, next question है आपका, के how much it is legal to use it, government, अगर democratic government है, like India, we should have proper permission from the different law, like courts and everyone, that we can use it or not, हम लोग यहाँ यहाँ की नहीं, everyone has a privacy, आपके privacy के ऊपर मेरा कोई अधिकार नहीं है, आपको breach कर दे, आप क्या करने वाले है, यह मेरा कोई अधिकार नहीं है, आपके क्या करने वाले है, यह में जान लेना, लेकिन हा, अगर you are acting against the state, against the country, अगर आप terrorist हैं, तो yes, मेरा अधिकार है, आपको prevent करना, को stop करना, यह thin line of difference रहता है, breaching into a privacy or preventing your country from being like attacked by terrorists or any unknown forces, तो यह decide करना, it's not about common people like me and you, it should be decided on an open forum with all the interventions of understanding क्या-क्या रहना है, क्या-क्या, कितना terrorist influence है, कितना terrorist को हम लोग चाते हैं, how lawful interceptions can be done through the court. यह बड़ी दिल्चस बात होती है, और जैसा कि thin line कहते हैं, यानि कि एक ऐसी लकीर है, जिसे पार करना, लक्षमन रेखा पार करना होगा, लेकिन इस रेखा को कौन बनाएगा, और इसे कौन परिसीमन के साहत, यानि कि सीमा के तहत रखेगा, यही सबसे बड़ी चुनोती ह होती है, क्यामरा परसन सूरज पांडे के साथ, मनोग्या लोईवाल, कोलकाता, ABP News कर दो खार को कि से बड़ी चैसा प्विक्शन्य मंहां बनाएगा, यही सबस्पाशन्य मंहाखें, यही m क